गुड़ मॉर्निंग एब्रीबडी आल अफ यू प्यारे बच्चें आज मैं सेट लेके आया हूं आप लोग के लिए 2019 का सेट नंबर पांच इंटर्मीडियेट बोर्ड परिच्छा रसायन विज्ञान केवल प्रस्न प्रत्त आपको यहां पर दिया जा रहा है जो कह रहा है कि इस प्रस्न के प्रतेक खंडे में चार बिकल्प दिये गए हैं सही बिकल्प चुन कर उसे अपनी अभ्यास उस्तिका पर लिखिए पहला जो प्रस्न है अन्चुमकत प्रदाशित करने वाला ठीक है पदात कौन सा है तो आप्सन हो जाएगा O2 पहले का खाप प्रस्न का रहा है कि निम्लिखित में से सबसे कम वास्प दाव वाला बिलियन है सबसे कम वास्प दाव वाला बिलियन हो जाएगा तो आउंसर हो जाएगा K2S04 हो जाएगा अगला प्रस्ण है निम्लिखी चार रंग हीन लवडों के बिलियन प्रिथक प्रिथक प्रक नलियों में रखे गए तथा प्रतेक में ताबे की एक पट्टी डुगोई गई तो कौन सा बिलियन अंत में नीला हो जाता है तो आंसर हो जाएगा सिल्वर नाइट्रिट इसके बाद अगला प्रस्ण है सुन्न कोट की अभिक्रिया के लिए वेग नियतांग होता है वेग नियतांग क्या होता है मोल लीटर इनवर्स सेकंड इनवर्स होता है तो यह आंसर हो जाएगा जो अगले प्रस्ण की बात करते हैं इमाइडों से एथिल एमीन बनाने की विधी क्या है या अभिकर्मक क्या होता है इसमें कौन सा अभिकर्मक प्रियुक्त होता है बियार्टू या के ओएस प्रियुक्त होता है पिरिडाउक्सिन का नाम बताना है का नाम है बिटामिन 6 का इसका नाम है चले ठीक अगले प्रस्ण की बात करते हैं प्रस्ण नमबर दूसरे का का जो कह रहा है कि धात्विक सोड क्रिष्टल आक्रित में घंजालक केंद्र है सोने के 2 ग्राम में 21 सेल की अनुपस्तिती संख्या क्या है सोने का परमाडु भार जो दिया गया है 189 है सोने का परमाडु भार यहां दिया 189 दिया गया है 2 ग्राम सोने में परमाडु की संख्या निकाल लिए तो परमाडु की संख्या हो जागी सोने का द्रबमान बटे सोने का अड़ुभार गुड़े औगाद्रो संख्या क्या हो जाएगे औगाद्रो संख्या इसके बाद यहाँ पे हम लोग रखेंगे सोने का जो दिया गया है दो दिया गया इनका द्रबमान दिया गया है सोने का प्रमार भार दिया गया 189 दिया आउगादरो संक्या हमेशा 6.023 इंटू 10 की पावर 23 होती जब इसको हम लोग भाग दे देंगे इसमें इससे तो हमाज आंसर जाएगा 6.72 इंटू 10 की पावर 21 आ जाएगा ठीक है तो दूसरे का खा नंबर जो प्रशन की बात करते हैं 7.5 ग्राम परदार्थ के 5 ग्राम जल में घोलने पर हिमांक में कर हिमांक में 1.2 डिगरी सेल्सियस की ठीक है क्या हुई है कमी हुई है तो परदार्थ का जो परदार्थ का अड़भार ग्याद कीजिए इससे पहले कहले जल का मोलल ऑनोमन इस्तिरांग क्या है तो यहाँ पर चली ठीक हम निकालते हैं क्या है कि हिमांक में ऑनोमन बिधी से किसी आववास्षिल बिदुत अणभघट बिले का अरुभार निकाल लेंगे तो यहां पर M बराबर हो जाएगा 1000 into KF into small W upon delta F into capital W हो जाएगा ठीक है तो यहां से हम अगले प्रस्ण की बात करते हैं small M बराबर 1000 गुडे करने 1.86 गुडे 7.85 और बटे कर लेंगे 1.2 गुडे यहां 75 हो जाएगा भाग दे देंगे सब कुछ कटपिट के भाग दे देंगे आ जाएगा 100.85 आ जाएगा दूसरे का जो गा नंबर प्रस्ण कहा रहा है कि zinc और zinc 2 प्लस आयन एक मोल में cobalt 2 प्लस आयन एक मोल cobalt cell का EMF ग्यात कीजिए जबकि cell इस cell के लिए कहा रहा है e not equal to zinc 2 प्लस आयन zinc दे दिया तथा cobalt 2 प्लस आयन slash cobalt दे दिया के लिए मानक यानि अपचेन विवह जो करम से दिया गया है 0.76 बोल्ट और प्लस 2.1 ग्राम बोल्ट है तो इसकी सांदरता एक मोलर है तो यहाँ पर सिंपल सा ऐसे भी प्रेस्ट मेंने कई बार करवा चुका हूं हमने कहा यह नोड माइनस से कैठोड रखो और यहाँ पर माइनस वाले बैलू पीछ रो माइनस खुलेगा तो प्लस हो जाएगा तो जोड़ देंगे तो 1.04 बोल्ट आउंसर आजाएगा ठीक यह हमारा आउंसर हो गया हम अगले प्रेस्ट पर चलते हैं कि कह रहा है कि ब्राउनी गत क्या है इसका कारण तथा इसको प्रहवित करने वाले दो प्रमुक कारक भी लिखिए यहनि ब्राउनी गत क्या है इसका ठीक कारण तथा इसको प्रहुइत कने वाले दो प्रमुक कारण भी लिखना है तो ब्राउनी गत क्या है तो मैं इसके बारे बात करता हूं कि ब्राउनी गत क्या है स्वरप्रथम राबर्ट ब्राउन ने अति सूच दर्सी दोरा कोलाइडी बिलियनों का ठीक है कोलाइडी जो बिलियन का कह रहा है कि सूच मसला बहुत अच्छे से बहुत बारीकी से उनका अध्यन किया और पाया की कोलाइडी बिलियन में कोलाइडी कर निरंतर क्या आसमान ठीक है, आसमान गत करते रहते हैं, जिसे उनके नाम पर ब्राउनी गती कहा गया, देखिए और इसकी सौट परिवासा क्या है, कुलाइडी कडों दोरा कुलाइडी बिलियन से आसमान गत को ब्राउनी गत कहते हैं, जो ब्राउनी गत कहा फिगर बनाय गया है, इसके बाद हम आपको बताते हैं कि ब्रावने गत के कारण क्या क्या हैं कोलाइडी बिलेपिलेंग में क्टलाइडी कणों का आकार बहुत बढ़ा होता है जिसके कारण माध्यम के नीरंतर क्टलाइडी कटों पर बंबारी करते हैं जिसके कारड़ कुलाइडिक कड़ों पर गत क्या होती उत्पन होती है अगले प्रस्न की बात करते हैं हम लोग कुलाइडिक कड़ों का आकार बढ़ने के साथ ब्राउनी गत का मान कम हो जाता है और निलंबन में पूरी तरह समाप्थ हो है देखिए इसके बाद अगले प्रश्ण की बात करें तीसरे का का जो मेरा प्रश्ण चीनी के सीरे के कह रहा है कि 214.2 ग्राम में 24.2 ग्राम चीनी है और चीनी के सीरे की मुललता क्या होगी तो यहां पर चीनी का प्रश्ण चीनी के सीरे के लिए आ गया तो जाएगा 24.2 में घुली चीनी की मात्रा बतानी है 24.2 हो गया तो इनकी हम मुललता निकालेंगे जब इनकी हम मुललता निकालेंगे तो इनको क्या कर देंगे 24.2 बटे 342 बटे कर देंगे 24.2 बटे 1000 कर देंगे इसको तो हमारा जाए 0.47 मॉल ठीक हमारा अंसर जाएगा अगले प्रस्ण की बात करते हैं कि प्राथ्मिक सेल क्या होते हैं क्या प्राथ्मिक सेल क्या होते हैं और सुस्क सेल का यहां पर व्याख्या करना है जो प्राथ्मिक सेल क्या होता है प्राथ्मिक सेलों में इलक्टोड अवक्रिया केवल एक बार ही होती है और कुछ समय बाद सेल क्या होते हैं मृत्त हो जाते हैं अर्था सेल को पुने आविसित नहीं किया जा सकता है यह बता जा रहा है ठीक है और देखिए सुस्क सेल में बता जा रहा है यह सबसे अधिक प्रियोग के जाने वाला प्रात्मिक बैपारिक सेल है एक समाने जो सुस्क अधिक लिए भी दिखाने दर्साया गया है इसमें जिंक धाथ उसे बना एक पात्र होता है जो इनोड का कारी करता है और इसमें अमेन ओटू या कारवन चूड में घिरी हुई एक ग्रिफाइड चड कैठोड का कारी करती है जिंक पात्र तता ग्रिफाइड चड के मद्ध को जरूरिक अस्थान होते हैं वो मैंगनीसियम, मैंगनीस कुलराइड और जिंक कुलराइड एक कह रहा है कि नम प्लेट से क्या पूरा मतलब भरा होता है पेश क्या भरा होता है और आगे कह रहा है कि जिंक पात्र के चारों और गत्ते का आउरड क्या होता है चड़ा रहता है और सेल के उपरी जो सीरा होता है उसमें कह रहा है कि मोम या चिप से सील कर दिया जाता है पिस से करें अब देखोंगो ताकि इसका पेश्बाहर ना है इस सेल में जड़ी रसाइनिक अफक्रिया होती है इन अफ्क्रिया को सरल रूप से निम्र प्रकार से प्रधासित किया जाता है अब यह कह रहा है कि एनोड एनोड पर यहाँ पर बताएं यहाँ पर टू लेक्टॉन यहाँ पर जिंग और एरो कर दिया अब इसकी क्रिया भी भी बतानी है इसमें कह रहा है कि यहाँ पर ठीक है यहाँ जो आप दीख रहा है ना गिरफायट की छड़ लगाए और इसमें कह रहा है जिंक यह एनोट का कारी कर रहा है, यह kya कारी कर रहा है, और इसमें कह़ाए है कि चूड भरा गया है, यह क्या mean meanize collide और gene collide का चूड इसमें भर दिया गया, ठीक है? अब इसी का जो परस्टने कह रहा है कि हम नों को कहा देने हैं? टिपड़ी करना है. हाड़ी, सूलजय, नियम क्या है? इस नियम के उनसार किसी असकंदित आयन की असकंदन चंदा उस पर उपस्तित आवेश के समानपाती होती है. अर्था जिस आयन पर जिटना अधिक आवेश उपस्तित होता है उसकी असकंदन चमता कामान उतना ही क्या होता है अधिक होता है नेश्ट है धनात्मक कॉलाइड के लिए देखे धनात्मक कॉलाइड के लिए क्या होता है यह सबसे क्या होता है बेश्ट होता है ठीक है इसके बाद यह बताया गिया कि पीओफोर थिरी आयन हो गया एसोफोर टू एइन सीयल वन एइन यह कह रहा है कि असकंदन चमता का इनका बढ़ता हुआ करम हो गया और यह रियात्मक लाइडिक के लिए यहां पे टी एच फोर प्लस और एल एल थी प्लस आयन यहां पे एजी टू प्लस आयन एने वन प्लस ठीक है यह रियात्मक का ठीक को लाइडिबिल का है नेश्ट कहा रहा है कि नेश्ट जो प्रस्ण है इंजाइम उत्प्रेरक क्या होता है मैं इसको बता रहा हूं कि इंजाइम उत्प्रेरक को जैविक रसायनिक उत्प्रेरक भी कहते हैं यह जटिल नाइट्रोजन युक्त परदार्थ होते हैं जो जीवों में होने वाली अविक्रिया में क्या करते हैं भाग लेते हैं इंजाइम सभी जीव जन्तूं पेड़ पौधे ब्रस्पतियों में पाए जाते हैं कि अब देखिए कहरा है कि लोरीन बनाने की वीचरन भीधि याने क्लरीन बनाने की वीधि दतहर इसानिक समीं कर भी दीजिए और सुस्क बुझे हुए चोने पर क्लोरीन की अपकरिया का भी देना है तो ठीके वीचरने भीधिस हम देखते हैं प्रियोग साला में मैगनिज डाइ ऑक्साइड की क्रिया ठीक है जो क्रिया है से कराने पर क्लोरिन गैस प्राप्त होता है क्लोरिन गैस प्राप्त होता है तो ठीक है मैं यहां पर करा रहा हूं कि MnO2 को 4S2 क्रिया करवा देंगे तो यहाँ पर MNCl2 बन जाएगा और 2S2O बन जाएगा और यहाँ हमारा Cl2 बन जाएगा ठीक है नेश्ट मेरा जो प्रस्ण कहा रहा है कि बुझे हुई चूने के साथ अब क्रिया देना है तो जब क्लोरिन को हम लोग क्या कैलिसियम हाइड ऑक्साइड के साथ क्या लेले कैलिसियम हाइड ऑक्साइड के साथ Cl2 जब अपक्रिया दे देंगे तो हमारा बन जाए कैलिसियम हाइपो क्लोराइड हम लोग इसी को बोलते हैं क्या ब्रंजक चूड कहते हैं देखिए इसके बाद कहा रहा है कि पाइरो यू स्लाइट से पोटेसियम पर मैगनेट बनाने की विधी और उनकी अमली फेरस सलफिट और हाइडोजन प्राउकसाइड से अपक्रिया का रसानिक सर्म कर देना है ठीक है इसको आपनों ध्यान दिजेगा पाइरो लूसाइट से मन के मन ओफोर बनाने की विधी क्या है तो मैं इसकी विधी को बारे मैं आपको बैख्या कर रहा है पोटेसियम पर मैंगनेट को जब पाइरो लूसाइट यानि मन ओटू से और दोगिक रूप में बनाय जाता है तो यह निमने परकार है ठीक है इसका प्रकार मैं आपको उता हूँ पहले दोगों फर्स सिस्टम में क्या होता है यह कह रहा है कि पाइरो लूसाइट से पोटाइसियं मैगनेट ठीक है पाइरो लूसाइट के बारीक चूड को के ओच या के टूसियो थ्री के साथ वाय कंडल में विद्दमान ऑक्सीजन या आकसी कारक के अनो थ्री या के सी यलो थ्री की उपस्थिती में ठीक है क्या संक्लित करने पर यह अब क्रिया potassium magnet प्राप्त हो जाता है अगला देखी जो प्रश्ण मारा है यहाँ पर 2MnO2 को 4KOH और O2 के साथ जब अब क्रिया करवा देंगे K2MnO4 को 2S2O प्राप्त हो जाएगा MnO2 प्लस 2K2 CO3 और O2 के साथ क्रिया करवा देंगे तो 2K2MnO4 और CO2 मिल जाएगा अगले प्रश्ण की बात करते हैं यहाँ पर MnO2 के MnO2 प्लस 6KOH और KClO3 के साथ जब इसको हीट कर देंगे तो K2MnO4 और KClO3 और 3S2O बन जाएगा अगले प्रश्ण की बात करते हैं कि Potassium Magnet से Potassium Per Magnet कैसे बनाएंगे तो उप्रयुक्त पद्र से प्राप्त जो हरे रंग के परदार और Potassium Magnet की जल से निसकर्षित करते हैं यह निसकर्ष का निमने यानि विधियों से हम एक विधी द्वारा हमनों आक्सिकर कराते हैं तो अगले प्रश्ण की हम बात करते हैं यहाँ पर बैदुद अबगटनी आक्सिकर्षि क्या होता है Potassium Magnet यानि KMNO4 का Billion का कहरा की आयन इलेक्टोर्ट के साथ बिद्दुद आक्सिकर्षि करने पर एनोट पर आक्सिजन मुक्त होता है इसका जो आक्सिकर्षि करके पर मैंगनेट में क्या हम लोग करते हैं परिवर्थित कर देते हैं तो KMNO4 को H2O और इनका हमके आक्सिकर्षि करवा दें तो हमारा बन जाएगा KMNO4 और हमारा कोह मिल जाएगा ठीक है अगले प्रश्ण की बात करते हैं इनका जो रसानिक समीकर्षि करते है इनका आक्सिकर्षि करवन और डाई ऑक्साइड ओजोन या क्लोरीन गैस प्रवाहित करके भी किया जा सकता है अगले प्रश्ण की बात करते हैं K2MNO4 को 2CO2 Aero 2KMNO4 को 2K2CO3 और MNO2 के साथ अब नेश्ट इसी कह रहा है कि हमारे 2K2MNO4 को ओजोन हो गया और जल हो गया इसके साथ अपक्रिया करवा देंगे तो 2KMNO4 मिल जाएगा और 2KOH मिल जाएगा और S2O मिल जाएगा इसी को नेश्ट इसी का है यहाँ पे 2K2MNO4 को CL2 के साथ अपक्रिया करवा देंगे 2KMNO4 और 2KCL प्राप्त हो जाता है इसी कर इसी प्रकार प्राप्त जो के MNO4 ठीक बैगनी रंग के बिलियन का किस्टली क्रिट करके हम लोग KMNO4 बिलियन प्राप्त किया जाता है और देखी इनका जो रसायनिक समीकर है इनका अमली फैरेस सलफेट के साथ तो हम लोग जब इनका अपक्रिया करवा देंगे तो K2SO4 और प्लस 2MNSO4 और 5Fe 2SO4 का थ्राइस मिल जाएगा अगले प्रस्णिकी हम बात करते हैं अगले प्रस्णिकी बात करते हैं हाइडोजन प्राउकसाइड से अपक्रिया देना है 2KMNO4 को 3H2SO4 और 5H2O2 के साथ क्रिया देंगे तो मिल जाए कि 2SO4 मिल जाएगा 2MNSO4 प्रात हो गया 8H2O मिल गया और 5O2 मिल गया अगले इसी का कहा रहा है कि next है हम लोग जो अपक्रिया करवाएंगे KNO2 से के साथ अपक्रिया करवा लेंगे इसका हम लोग तो यहाँ जाएगा 2KMNO4 को 3H2SO4 के साथ 5KMNO2 के साथ तो यहाँ पर जो मिल जाएगा 2 MNSO4 मिल जाएगा और 5 KNO3 मिल जाएगा और 3 H2O हम लोग के क्या होगा प्राप्त हो जाएगा इसके बाद जो प्रस्टने कहा रहा है कि हाप मैं हाप मैं ब्रॉमाइड अब क्रिया दो आ रहा है इनिलीन बनाने का रसायनिक समीकरड लिखे तथा इनिलीन की सिटिल कुलाइड और कारवन डायाउकसाइड के साथ होने वाली रसायनिक समीकरड भी देना है क्या देना रसायनिक समीकरड भी हम लोग को देना है ठीक है तो इसका रसायनिक समीकरड भी देना है तो यहाँ पर पहला कहा रहा है कि हाफ मेन ब्रोमाइड अपक्रिया क्या होती है जब एमाइड की अपक्रिया ब्रोमेन तथा प्रबल छार जैसे के एन ए ओएच और के ओएच आदि के साथ कराई जाती है तो प्रात्मिक एमीन उत्पात की रूप में प्राप्त होता है इस अपक्रिया में एमाइड समू से सीओ समू उत्पात में क्या होता है कम हो जाता है इसलिए इसे हाफ मेन ब्रोमाइड निम्नी करण अपक्रिया भी कहते है ठीक है यहाँ पर जो रेक्षन बताया गया C6H5CO NH2 के साथ हम लोग BR2 और 4KOS के साथ अपक्रिया करवा देंगे तो C6H5 NH2 प्लस 2KBR प्लस K2SO3 प्लस 2H2 प्राप्त हो जाएगा अगले प्रस्ण की बात करते हैं हम लोग जब एनिलीन की इसितिलीन कोलाइड के साथ अपक्रिया करवाते हैं ले लिया एनिलीन ले लिया इसितिल कोलाइड ले लिया जब यहाँ प्रस्ण की उपस्थिति में जब इसके अपक्रिया करवा देंगे तो NACO CS3 प्लस और यहाँ पे सहुत्पाद हमारा यह मिल जाए यह सहुत्पाद SCL मिल जाएगा अगला जो प्रस्ण कहा रहा है कि एनिलीन की कारवन डाई सलफाइट के साथ हम लोग को अपक्रिया देना है तो यह हमारा एनिलीन हो गया ठीके कारवन डाई सलफाइट साथ अपक्रिया दे देंगे तो यहाँ पे हमारा डाई फेनिल ठीके तो यहां पे ट्राई तो हम लोग को ये पूरा प्रात हो जाएंगा प्रस्ट नमबर पांच का की बात करते हैं कि अब किरिया की आडविक्ता और कोट को प्रभासित कीजिए प्रथम कोट की अब किरिया कह रहा है कि 40 सेकेंड में परदात की सानता के आधी रह जाती है तो अब किरिया के वेगिस्तरांग की करना करना है तो यहां पर बताए जा रहा है कि अब किरिया की जो क्या आडविक्ता है किसी अब किरिया में भाग लेने वाले अभिकारक की अड़ों की नियूंतम संख्या को अब किरिया की क्या बोलते हैं हम लोग अबकिरिया की आडविक्ता कहते हैं अब देखिए कोट क्या होता है किसी अबकिरिया के वेख समीकरण से अभिकारकों के जो यह जो सांद्रण के उपर जो चड़ी घात होती है उसी को अबकिरिया की कोट कहते हैं हम लोग उसी को क्या बोलते हैं अपकरिया की कोटी कहते हैं इसके बाद बताए गया कि आयू बता जा रहा है कि आयू काल बताए गया टी हाफ यान 40 सेकेंड है केक कॉल्टू दिया गया 0.693 टी हाफ यहां से 40 से भाग दे देंगी इसमें तो आंसर आ जाए गया 1.7 ही 10 के पावर मैनिस 2 सेकेंड इन्वर्स की संचेप में ब्याक्ष्या कीजिए तथा निमलिकित योगिक के आयू पेसी नेम भी आपको लिखना है तो पहला हम लेते हैं के थिदी एल अपक्रिया लिखिए और फ्रेयान का सूत और इरकाउप योग भी लिखना है ठीक है मैं बच्चों बता रहा हूं कि हैलो एरीन क्या होता है वे एरोमैटिक हैलोजन योगिक जिनमें हैलोजन परमार सीधे एरोमैटिक यानि वल जो रिंग होता से जुड़े होते हैं उसे हाइलाइट या हाइलो एरीन कहते हैं इसके बाद यहां पर हम लोग नाइटिक करवा देंगे यहां पर जो ब्रोमो ठीक है यहां पर जब सीच फाइब बियार के साथ अपक्रिया करवा देंगे तो यहां पर हमारा हो जाएगा आर्थो ब्रोमो नाइट्रो बेंजीन बन ज और इसका उपयोग क्या है फ्रीजर में एक कह रहा है कि प्रसीतक के रूप में तथा एरोसाल के निवाण में इसका उपयोग किया जाता है अगला प्रस्वन फार्मेट डियाइड और मेथिल एसिटेट से मेथिल एलकोहाल के बिचरन की विधी लिखे मेथिल एलकोहाल की ग्रीनार करमक और आखसेली कमर से अब किरिया के रशानिक समय कर लिखे और इनके प्रमुक उपयोग भी लिखे अगला प्रस्वन है मेथिल एसिटेट से मेथिल एलकोहाल कैसे बनाएंगे तो हमारे मेथिल एसिटेट का सूत्र है यहाँ पर Na sodium hydroxide लिया गया अब क्रिया करवा देंगे methyl alcohol sodium acetate बन जाए गा अगला प्रस्ण है इसी का methyl alcohol की क्रिया ग्रीग नाड़ अभिकर्मक के साथ तो यह हमारा होगे methyl alcohol ठीक है CS3MGBR के साथ इतर की सुस इतर की उपर से अब क्रिया करवा देंगे तो यहाँ पर मेथेन हमारा प्राप्थ हो जाए गा अगला प्रस्ण है methyl alcohol की आकसेलिक अमले के साथ हम लोग को क्या देना है अब क्रिया देना है तो यहाँ पर मेथिल इलकोहाल को आकसेलिक अमले के साथ अब क्रिया यहाँ पर यह हमारा ऑकसेलिक अमल है यह मेथिल इलकोहाल अपक्रिया दे दिया तो यह हमारा पूरा संपूर अपक्रिया राप्त हो गया और इसका अप्योग क्या है इसका अप्योग कहा रहा है कि पेंट वारनी चमड़ा पैट्रोल और मेथिल इलकोहाल का मिस्टर मोटर इ हैं तो हमारा फार यह फार्मेल डियाइड उसके अब गर्म कर देंगे तो यह अब क्रिया प्राप्त हो जाएंगे अब कहारा है कि एसी टोन को सान सल्फूरिक अमल के साथ आस्वित करते हैं तो जो आस्वित करेंगे तो हमारा यह मिल जाए गा इसके बाद फार्मेल डियाइड की क्रिया CS3-MG-B-R से कराई जाती है ठीक है जब इससे कराई जाएगे तो क्या प्राप्त होगा यह हमको बताना अब घटन करवा देंगे यहां पर फार्मेल डियाइड ले लेंगे CS3-MG-B-R ले लेंगे इसके साथ करवा देंगे तो हमारा यह step प्राप्त हो जाएगा अगला करें CT Advil को PCL5 के साथ गर्माइग जब CT Advil को PCL5 के साथ ऊपक्रिया करवा देंगे तो यहां से में जाएगा CS3, COCL में जाएगा और SCL में जाएगा POCL3 मिल जाएगा आप Bernal Dehyde की सांद्र आपक्रिया करवा देंगे तो हमारा CCH5 CCH5 मिल जाएगा और अगला करें CCH5 COONA मिल जाएगा CCH5 और यहां पर हम लोग को CH2 OH मिल जाएगा अगला प्रश्ना कैसे प्राप्त करेंगे तो यह देखो बहुत बार प्रश्ना फार्मी कम्र से आउकसेली कम्र यह आप देख लिजे कैसे प्राप्त करेंगे हमने बहुत बार इसको बढ़ा दिया है इसलिम इसको क्वेश्ण को दिखा रहा हूं एसीडी कम्र से एथिलेकोहल कैसे प्राप्त करेंगे इसको भी देख लिजे